हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह जी मैं बिल्कुल ठीक ठाक। आज का व्लॉग स्टार्ट किया मैंने सहरी से, मतलब सहरी से आधा घंटा पहले, और यहाँ पर मैं बना रही थी खाना। पहले मैंने सोचा था कि मैं बनाऊँगी बीफ का कीमा, पर सच्ची बताऊँ बिल्कुल भी दिल नहीं चाह रहा था वो खाने का। तो मैंने सोचा चलो कुछ कर लेते हैं डिफरेंट सा। तो मेरे पास जो है ना ये गोश्त ही पड़ा हुआ था, मतलब इसका कीमा नहीं हुआ हुआ था, मुझे मशीन में करना था। तो मैंने कहा कि क्या करते हैं, इसके छोटे छोटे क्यूब्स काट के और इसकी जो है ना वो बीफ बोटी बना लेते हैं, जो कि फटाफट भी बन जाएगी और कुछ डिफरेंट भी हो जाए और कुछ डिफरेंट हो जाएगा। और मुझे कुछ समझ नहीं आ रही थी कि मैं इसके अलावा इसका क्या डिफरेंट बनाऊँ। तो बस यहाँ पर जो है ना मैंने ले लिया था कुकर। वैसे ये बहुत कम क्वांटिटी में है, पर इसलिए मैं कुकर में बना रही हूँ क्योंकि कुकर में ये है कि ये फटाफट से जो है ना वो गल जाएगी और ये रेडी हो जाएगी। तो बस यहाँ पर मैंने ऑयल डाला, अदरक लहसुन का पेस्ट डाला, हरी मिर्चों का पेस्ट डाला और फिर मैंने इसमें जो है क्यूब्स काट के मैंने बीफ रखा था ना वो डाल के इसको अच्छे से भूना, इसका कलर चेंज होगा। उसके बाद आपने जो है वो सारे बेसिक मसाले डाल देने और हल्दी, नमक, रेड चिली पाउडर, ज़ीरा धनिया का पाउडर, थोड़ी सी जायफल जावित्री का पाउडर और थोड़ा सा गरम मसाला, बहुत ही कम कम क्वांटिटी में डालना है क्योंकि इतना ज़्यादा है नहीं ये, तो थोड़ा थोड़ा डाल दिया था मैंने वो भी। और यहाँ पर जो है ना इसको मसाले में अच्छे से भून के और हाफ़ कप मैंने डाला था, हाँ मैंने इसके अंदर डाला था तंदूरी जो टिक्का मसाला होता है ना, बोटी मसाला, ये भी मैं आपको दिखाऊंगी शान का, तो वो ही मैंने यूज़ किया था इसके अंदर। इससे फ्लेवर बहुत अच्छा हो जाता है। अपने स्पाइस भी डाले थे पर वो मैंने बहुत ही कम क्वांटिटी में डाला था कि अच्छा फ्लेवर हो जाएगा। वो डालने के बाद हाफ़ कप मैंने इसमें डाला पानी और फिर मैंने कर दिया था कुकर को बंद। और सिंपल जब वो रेडी हो जाएगा ना, इसका पानी हल्का सा जो रह जाता है उसको फ्लेम तेज़ करके पानी को जला देना है। और उसके बाद अगर प्याज पसंद है तो वो डाल के और सिंपल आप इसको स्मोक लगा दो। और इतना कोई मज़े की अभी ये बोटी बनी थी ना, सच में बहुत मज़ा आया। तो फिर यहाँ पर जो है ना वो तो बन चुकी थी, तो यहाँ पर मेरी बहन बना रही है पराठे। अच्छा, आज का जो व्लॉग है ना वो थोड़ा सा लंबा होने वाला है, पर सच्ची बताऊँ बहुत ही मज़े का होगा। और आगे मैं आपको बताऊँगी कि मैंने क्या क्या मामा को जो है वो गिफ्ट दिए, क्या शॉपिंग की थी, क्या हम लोग ने उनके लिए प्रेजेंट रेडी किया था। वैसे तो व्लॉग का कंटेंट देख के आपको पता लग गया होगा, पर व्लॉग का एंड तक ज़रूर देखना है। और मैंने हर चीज़ जो है वो शेयर की है, जिसकी वजह से काफ़ी लंबा व्लॉग बन गया, पर मुझे उम्मीद है कि आप लोग इंजॉय कर रहे होगे। खैर यहाँ पर जो है ना वो हमारी बीफ बोटी रेडी हो चुकी थी। अच्छा, जैसे ये डन हो जाती है तो इसमें आपने प्याज डाल देना है। तो मैंने प्याज डाल के हल्का सा सौते किया था और सिंपल मैंने इसको लगा दिया था स्मोक। अच्छा मैं बताऊँ, मैं इतना ज़्यादा थक गई थी और मेरे ना कुछ फ़ोन में भी ना मतलब स्पेस नहीं थी वीडियो बनाने की, तो मैंने फिर जैसे वो बंद हो गया ना तो मैंने कहा चलो अब इसको छोड़ ही देते हैं, रहने देती हूँ, अब मैं क्या वीडियोस डिलीट करूँगी, उस चक्करों में मेरा खाना लेट हो जाएगा। तो मैंने फिर छोड़ दिया। बस मैंने आपको जो है वो वर्बली बता दिया कि मैंने किस तरह से इसको डन किया था। लास्ट में स्पाइस वगैरह तो मैंने सारे डाल दिया था, बस स्मोक लगाना था और सिंपल इसमें प्याज डालना था और बहुत मज़े की बनी थी ये। तो बस यहाँ पर जो है ना मेरी सिस्टर बना रही थी पराठे, मैं बस इनको फ्राई करूँगी क्योंकि थोड़ा सा ना आज हम लोग लेट ही आए थे किचन में, सालन बना के मैंने टाइम पर ही रख दिया था, पर उसके बाद हम ड्रामे वगैरह देखने लग गए, उसमें इतना ज़्यादा बिजी हो गए, टाइम को पता ही नहीं लगा था, थोड़ा सा हम लेट हो गए थे। तो बस यहाँ पर जो है ना मैं फटाफट से पराठे को फ्राई करूँगी। उसने पेड़े और सारा कुछ बेल कर दिया था, बस मैंने जो है ना इसको।
फ्राई किया था और साथ में मैंने रख दी थी चाय। अच्छा ना यहाँ पे हम लोग पराठे तो बना ही रहे थे, साथ साथ ना आजकल मेरा और मेरी बहन का चल रहा है कि ना हमने शुरू की हुई डॉक्यूमेंट्री, जो फेमस पर्सनैलिटीज़ होती हैं ना, तो उनकी भी इतनी अच्छी कोई डॉक्यूमेंट्री बनाई हुई होती है, पता नहीं मुझे चैनल का नाम नहीं याद आ रहा, मुझे तो मेरी बहन ने उस पर लगाया है। तो मतलब इतना मज़ा आता है ना उसको कुछ भी बनाते हुए, खाना बनाते हुए किचन में लगा लो ना फ़ोन पे, तो आपको पता ही नहीं चलता कि आपका काम भी हो जाता है और साथ में आपकी वो वीडियो भी मतलब कंप्लीट हो जाती है और काफ़ी आप इंजॉय करते हुए अपना काम कर लेते हो। तो आजकल मैं मैं और मेरी बहन ना वो अपनी इंजॉय कर रहे हो और सच्ची बताऊँ बहुत मज़ा आता है। साथ में हम लोग डिस्कस भी कर रहे होते हैं, साथ साथ सहरी भी बन रही होती है, मतलब पूरा माहौल हमारा जो है ना वो बना हुआ होता है। और हमने काफ़ी मतलब टाइम हो गया हमें देखते हुए, हम जब दस रोज़े हुए थे ना तब से हमने स्टार्ट कर दी थी सहरी बनाते हुए वो देखना, तो मतलब हमें ना काफ़ी मज़ा आता है ये चीज़ें देखने में ना। तो बस यहाँ पर जो है ना साथ साथ में मामा से भी बातें किए जा रही थी, क्योंकि मामा अपना जो सिलाई का काम है ना वो कर रही हैं, क्योंकि अब लास्ट के रोज़े रह गए हैं, तो जो काम होते हैं ना आपके वो इस इस टाइम जो है वो ज़ोरों शोर से चल रहे होते हैं, क्योंकि घर के जो छोटे छोटे चादरें वगैरह होती हैं, जो भी आपने बिछाना वगैरह होता है ईद पे, तो वो तो आपकी मामा ही जो है ना वो स्टिच कर रही होती है, क्योंकि वो तो आप बाहर से नहीं करवा सकते। और एक ये है कि पसंद भी नहीं आती अगर सीते होंगे, ये तो मुझे पता नहीं कि बाहर के लोग भी सीते हैं, पर ये मेरी मामा जो है वो हमेशा से खुद ही बेडशीट वगैरह या फिर कोई भी आपके कवर्स हो गए वो खुद स्टिच करती हैं। तो मामा के आजकल वो काम चल रहे हैं। अच्छा यहाँ पर हमारी सहरी डन हो चुकी थी और मैंने तो कर भी ली थी, आज ना भूख भी बहुत लग रही थी तो मैंने कर ली थी, मुझे याद ही नहीं रहा कि मैंने वीडियो शूट ही नहीं की। तो बस यहाँ पर हमारा तकरीबन जो सालन है ना वो फिनिश हो गया था, मैंने बनाया ही उतना था कि ये ना बस ख़त्म हो जाए। और अब यहाँ पर मैं आ चुकी हूँ डायरेक्ट इफ्तार की तरफ। इफ्तार में आज मैं बना रही थी चिकन पुलाव, जो कि सबका दिल चाह रहा था खाने का, क्योंकि आजकल ना ये राइस वगैरह जो चीज़ें होती हैं ना यही खाने का इतना दिल चाह रहा है, कुछ फ्राई आइटम का होता नहीं है कि बस यार वो खाओ। मैं और मेरी बहन हम लोग बना तो लेते हैं, फिर उसके बाद जो है वो चाय के साथ जितना खाया जाता है खा लेते हैं, बाकी बच्चे होते हैं कोचिंग के तो वो खा लेते हैं। तो खैर अब तो कल से जो है वो छुट्टियाँ पड़ेंगी बच्चों की, तो मैं अब यही सोच रही थी कि अब मैं अगर बनाऊँगी ना तो मैं फिर किसको खिलाऊँगी, वो ना शौक़ चढ़ा होता है बनाने का, पर खाने का दिल नहीं कर रहा होता। तो बस यहाँ पर जो है ना आज तो मामा ने कहा था कि बस पुलाव खिला दो चिकन का, तो मैंने कहा चलो फटाफट से वो रेडी कर लेती हूँ, साथ में पकौड़े तो बनते ही बनते हैं, ये तो मतलब ज़रूरी है ना। तो मामा जो है वो साथ में पकौड़े फ्राई करी थी। टाइम बहुत कम रहता था, पर मुझे इतना अंदाज़ा था कि मेरा पुलाव जो है ना वो इतनी देर में बन ही जाएगा, क्योंकि इसमें इतना कोई काम नहीं होता। चिकन पहले से डीप फ्रोज़ था और बस चिकन भी जो है ना फटाफट ही बन जाता है, इसमें कोई इतना टाइम नहीं लगता। तो बस यहाँ पर जो है ना मैंने इसका फटाफट से मसाला रेडी किया, बहुत ही सिंपल सा, मैंने इसमें इतने ज़्यादा कोई स्पाइस नहीं डाले थे, ज़ीरे धने का पाउडर डाला था, नमक डाला था, हरी मिर्चों का पेस्ट डाला था और थोड़े से गर्म मसाले ये डाल के, और चिकन जब अच्छे से मतलब कलर होगी, कुक आ गया, कुक होगी ना चिकन, तो मैंने इसमें पानी डाल के और अब इसमें इसके अंदर डाल दूँगी राइस, और ज़बरदस्त जो हमारा पुलाव है वो रेडी हो जाएगा। तो बस मेरा ये था कोई बात नहीं, ये होगा कि कम अज़ कम रेडी हो जाएगा, अगर इफ्तार हो जाएगी ना तो कोई बात नहीं, दम से हम बाद में उतार लेंगे। पर ऐसा नहीं हुआ, ये ना टाइम पे ही रेडी हो गया था, क्योंकि एक टाइम लिमिट का आपको पता होता है ना, और दस मिनट थोड़े से अब पहले खुलता था मेरा ख्याल फोर्टी फाइव पे या फोर्टी पे, अब फिफ्टी पे चला गया, या फिफ्टी वन या फिफ्टी टू पे मतलब रोज़ा इफ्तार होता है।
तो यहाँ पर हम लोगों ने रेडी की है मामा के लिए बहुत ही कोई प्यारी सी ईद बास्केट, जो कि बहुत प्यारी लग रही है।
ईदी।
ईदी बनाई है हम दोनों बहनों ने मिलके। तो ये बहुत सारा सामान है, जब मामा इसको ओपन करेंगी तो मैं आपके साथ फिर शेयर करूँगी कि ये किस तरह की लग रही है और क्या-क्या हमने सामान जो है वो मामा के लिए गिफ्ट लिया है। ज़्यादा मैंने कुछ बनाया नहीं, जब वो ओपन करेंगे ना तभी साथ में दिखा दूँगी। मैं कहती हूँ एक, एक काम करते हैं, ये नहीं लगाते, वो जाली लगाते हैं।
नहीं लगाऊँ चल ठीक
ठीक है, चलो जाली लगाते हैं। तो यहाँ पर जो है ना हम लोगों ने मामा के लिए बनाई थी ईदी, ये हम लोग दे रहे हैं फर्स्ट टाइम। मुझे ना इस तरह के प्रेजेंट देना बहुत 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 पसंद है। मैं इस बार ना इनको बोल रही थी कि बच्चों को अगर आप लोगों ने मतलब ईदी वगैरह देनी है तो ना उनको एज अ प्रेजेंट कुछ दो, जिस तरह से आजकल क्यूट सी बकेट्स बनी होती हैं चॉकलेट्स वगैरह डाल के, ये सब डाल के। तो मैं तो इनको ये बोल रही थी कि बच्चों को इस तरह से दो, पर मामा कहती नहीं, बच्चे आजकल जो है ना वो मतलब पैसों का उनका होता है कि उनके पास पैसे हों तो उनको ज़्यादा इंपॉर्टेंस पैसों की होती है। तो मैंने कहा बात तो सही है, चलो क्या करते इसका क्या कर सकते हैं, उनको तो ईदी दे देना। तो फिर मेरा और मेरी बहन का प्लान था कि मामा के लिए आज बनाए, इस बार बनाएंगे बहुत ही कोई प्यारी सी ईदी, ताकि उनको बहुत ही कोई अच्छा फील हो। तो मतलब हमारा पहले से ही प्लान था। और हम लोगों ने ये सब कुछ इसलिए भी बनाया था कि जब भी हम लोग शॉपिंग करने जाते हैं ना, मामा ने जो ईद पे ड्रेस पहनना है ना उसके साथ की मामा ने कोई भी मैचिंग की चीज़ नहीं ली, ना तो सैंडल ली थी, ना कोई इयरिंग्स, ना बैंगल्स। मतलब सिंपल जो बैंगल्स होती हैं ना वो तो उनको पसंद है, मतलब वो तो उन्होंने ली हैं, पर ये जो आजकल ट्रेंडिंग वाली बैंगल्स चल रही है ना, हम दोनों को तो लेकर दे दी, पर उन्होंने अपने लिए ली नहीं नहीं ली थी, ना पाउच लिया था, ना कुछ ऐसा लिया था कि जो मतलब एक्सेसरीज़ आप पहन सकते हो, ना रिंग्स ली थी। बोल रही थी नहीं मेरे पास पड़ी है, मैं पहन लूँगी, मुझे नहीं चाहिए, ये है वो है ना। खैर हम लोगों ने बहुत ही कोई मुश्किल से जो है ना फिर ये सारा कुछ मैच किया। एक तो मामा को मतलब झूठ बोलना भी इतना कोई मुश्किल है, उनको ना हमारी शक्ल से सब कुछ पता लग जाता है कि मतलब कुछ तो गड़बड़ है, क्योंकि हम लोग इस तरह से फजूल के बाहर बिल्कुल भी नहीं जाते। और मैं जिम जा रही थी तो मेरी बहन ने कहा चलो मैं भी तुम्हारे साथ जाती हूँ, और इस तरह से कभी भी नहीं हुआ कि मेरी बहन अपना घर का सुकून बर्बाद करके वो मेरे साथ कहीं बाहर जाए। तो उसने जब कहा तो मामा हैरान तो थी, हैरान हैरान परेशान तो वो हो ही गई थी कि ये कैसे जा रही है। पर खैर बड़ी मुश्किलों से जो है ना हम लोगों ने टाइम निकाल के दोनों बहनें गईं और हमने फिर ये जो चीज़ें हैं ना ये सब कुछ पसंद किया बड़ी मुश्किलों के साथ। ये हमारा हुआ लास्ट प्रोडक्ट डन, क्योंकि वो जो यहाँ पे हमने बो लगाई थी वो बहुत गंदी लग रही थी, वो हमने हटा दिया। फिर मैंने इसी का कपड़ा थोड़ा फाड़ के इसकी टाई बनाई और ये हमने ये एक प्यारा सा मैसेज लिखा है। मैसेज तो नहीं, खैर ऐसे ही हमने देखा तो हमने कहा चलो हम भी यही कर लेते हैं। और इस तरह से हमारी प्यारी सी क्यूट सी जो बकेट है वो रेडी हुई है। चलते हैं मामा को देते हैं ईदी। लेट्स गो मामा।
हाँ। इधर देखो।
तुझे क्यों इतनी हँसी आ रही है?
मुझे कब से इतनी हँसी आ रही
मामा मैं सच में आपका मुँह
कोई माओ को भी ईदी देता है माएँ देती हैं ईदी बच्चे कब से देने लग गए?
हम आप ज़्यादा देना।
मम्मा हम आपको अभी से बता रहे हैं कि ईद पे आप ज़्यादा देना। इसलिए हमने आपको ये ये काफ़ी ज़्यादा हुआ है इसलिए कहा।
ये खर्चा काफ़ी ज़्यादा हुआ है इसके ऊपर।
लेकिन इसकी मुझे किसी चीज़ की नीड नहीं थी तुमने ऐसे ही अपने
है थी मम्मा।
मम्मा है थी
पैसे ज़ाया किए।
मम्मा थी मैं बता रही हूँ मुझे पता है ना आपको जो जो चीज़ें चाहिए थी मैं वो लेकर आई हूँ।
मम्मा बता रहे हैं।
मम्मा आप उस दिन लकी के पास गई थी आप ना पाउच नहीं लेकर आई थी आपको लगा था महँगा है इस दफ़ा मैं ले आई हूँ।
खोले ऐसे मत।
मेरे पास बहुत थे मैंने इसलिए नहीं लिया था।
चले ओपन करें मामा।
आपको पसंद नहीं आया लेकिन मुझे ये पसंद आ गया।
चले मामा अभी अपनी सिलाई मशीन मेरी मम्मा दर्जन बनी हुई है गाइस इग्नोर करना।
ये खड़े मैं नहीं मैंने खुद नहीं लिए अपने लिए।
मम्मा इतने चल रहे हैं इतने चल रहे हैं।
हमने मामू को बोला मामू बना के रखना हम आ रहे हैं। मामू लेकिन वाइट नहीं थे हमने कहा गोल्डन बना लो मम्मा का चलो हमसे डिफरेंट हो जाएगा।
चले मामा इसको ओपन करते प्रॉपर तरीके से।
ये ये
मामू कहता है मामू कह रहे थे ये वाले एक्सपेंसिव है खड़े।
ये यहाँ से खींचे यहाँ से खींचे।
ये वाले।
मैंने वैसे देख के लाई हूँ।
चले मैं इसको कट करें यहाँ से।
काट दो मम्मा काट दो।
ये गिरा कुछ ज़्यादा ही मैंने लगा दी हुई है। खुल जाएगी? चलो खुल गई। वाह मम्मा ने खोल ली।
ये पैकिंग की चीज़ें बाहर से अभी लाई हो खरीद के।
ये तो आपको पता है हमारे पास थी। तो ये जाली हमने आपके कपड़ों में से ली है।
तो फिर अभी अभी मैंने ढूंढी है बैठ के।
हाँ।
ये याद है किसकी है?
अच्छा ये तो क्या वहाँ पर ये काम मैंने कहा माइका कपड़ों में क्या कर रही है?
चले चले मामा खोलें।
मैं मैंने आपका झूठ बोला ना मैं वो बना रही हूँ। मम्मा आपके सारे आपके सूट की मैचिंग की हैं।
यार बच्चों क्या किया तुम लोगों ने?
आपके सूट की मैचिंग है ना?
क्या करती हो तुम?
मम्मा इतनी प्यारी रिंग्स हैं।
कि मैं तुम्हें खर्च करने को अपने इस्तेमाल को पैसे देती हूँ इन चीज़ों के लिए नहीं देती हूँ।
मम्मा मेरे पास पैसे नहीं है।
इतनी हसीन लग रही है।
<laughs> पसंद भी आ रही हैं चीज़ें।
यार
खुद तो आप लेती नहीं हो। हमने सोचा इसी तरह ही ले लोगी।
ज़बरदस्त।
मम्मा बंद का टाइट करने वाला भी है पीछे।
कितनी प्यारी लग रही है। मामा एक और है मामा एक और है।
एक और भी है।
ये की कितना जी भाई का?
मामा देखे ना ऐसे सारा मज़ा ख़राब करी है आप हमारा।
मज़ा खराब की ये तुम्हारी खर्ची के पैसे देती हूँ मैं तुम्हें ये चीज़ें लाने को थोड़ी देती हूँ।
मामा ईदी है आजकल सब दे रहे हैं एक दूसरे को प्यार बढ़ता है।
ये तो यही है ना सेम जैसे वाले।
नहीं मामा बहुत प्यारी है ये पहने।
नहीं नहीं। ये डिफरेंट है बिल्कुल पहना ना ये भी।
मुझे अच्छा नहीं लग रहा है। अच्छा बच्चा तुम लोगों ने अपना इतने पैसे ज़ाया किए। यहाँ आएगी ये वाली मेरे ख्याल में।
हाँ।
बड़ी यहाँ छोटी है।
इस वाले में देखो
सीधे में आएगी आई थिंक हाँ।
हम्म
प्यारी लग रही है।
हाँ आएगी।
चलें।
ये वैसे तुम्हें ये कैसे ध्यान में आया?
मम्मा ईद है ईद पे सारे देखते हैं सबको। हमने कहा हम भी दे देते हैं।
मैंने तो भाई ऐसे दे दिया मैंने तो पैकिंग नहीं की। मैंने तो ऐसे मार्केट दे दी थी तुम लोगों को है।
क्या मार्केट?
शॉपिंग।
मार्केट ही ले गई थी शॉपिंग।
वो तो आप लोगों की ज़िम्मेदारी है भाई शॉपिंग कराना।
देखना जरा ईदी ईदी से दस्तबरदार हो रहे हैं ये लोग।
नहीं भाई नहीं वो तो ज़िम्मेदारी है।
ज़बरदस्त।
मम्मा ये कैचर प्यारा लग रहा है।
हाँ, ये उस दिन नहीं था न्यू आया था उसके बाद।
हाँ।
प्यारा।
क्योंकि हर कलेक्शन मेरी माँ के पास है।
मेरे पास सारे हैं क्योंकि मैंने थैंक यू एक मेरी मम्मा के घर से भी आई है।
मेहंदी।
ये मैं लगाती नहीं क्या है?
लिपस्टिक है। मम्मा यहाँ से खुलेगी, ऐसे पूरी ऐसे ऐसे खुलेगी।
ये तो मैं लगाती नहीं ये क्या है?
कलर बहुत अच्छा है। आप मैं डोरा की हर लिपस्टिक तो ले आई हो। ऐसा कोई कलर नहीं था जो घर पे नहीं पड़ा हुआ फिर मैंने ये ले लिया।
<laughs> घर में कोई नहीं पड़ा।
सही अच्छा है मैरून मैरून तो।
अच्छा ना।
हम्म,
चले नेक्स्ट।
देखो ना बाकी चीज़ें भी।
हाँ इतनी चार मिनट की वीडियो बन गई है।
पता की ऐसे मेरे पास तीन पाउचेज हैं।
तो मामा ये डिफरेंट है, देखे कितना प्यारा कलर है।
ये देखो कितना प्यारा उधर इस इधर यही मुझे अच्छा लग रहा था।
चलें सही है ज़बरदस्त।
मम ये स्किन केयर है थोड़ी सी।
शीट मास्क है।
बाय का
खत्म हो गया ना परफ्यूम।
ये तो ज़रूरत है, ये तो इस पे तो नहीं कुछ बोलेंगी। <laughs>
और ये हैबी जे डॉट का।
जानान।
जानम।
जानम?
हम्म।
जानम। दो दफ़ा तो जो तो मैं सही कर चुकी हूँ जानम।
यार जो जो भी है जानान जानम एक ही होता है।
कैसी है फ्रेगरेंस
बहुत अच्छी है।
देखें अच्छी लगी हमें तो।
हवा लगने है थोड़ी।
सही है।
अच्छी है तो बताइए आपको कैसी लगी ईदी?
ईदी तो अच्छी लगी लेकिन देखो फ़ायदा तुम लोग इतना
मामा बस आगे आगे नहीं बोलना मामा।
बहुत ज़बरदस्त थैंक यू बहुत शुक्रिया। लेकिन देखो यार ऐसे नहीं करते माओ को
वेलकम. अब हम आपको पहले बता दें ईद पे ज़्यादा थोड़ी ईदी देना क्योंकि हमारा बैलेंस ख़राब हो गया है।
काफ़ी ज़्यादा खर्चा हो गया हमारा।
अब देनी पड़ेगी।
अब हमें थोड़ी सी ज़्यादा इमदाद करिएगा।
<laughs> क्या ज़्यादा नहीं हो गया ये?
हमें थोड़ी ज़्यादा इमदाद करिए क्योंकि काफ़ी खर्चा हो गया आपको पता है इसलिए तो पैसे बचाती नहीं सारी कुछ जमा पूंजी मेरी लगी है।
बस बस पैकअप पैकअप पैकअप। तो जी ये था मेरी मामा का क्यूट सा रिएक्शन और उनको बहुत अच्छी लगी रिएक्शन फेस का भी अगर मैं आपको दिखाती ना तो वो भी बहुत ही ज़्यादा शॉकिंग था। पर कहीं ना कहीं माँ तो माँ होती है, उनको शक तो हो ही गया था कुछ ना कुछ, क्योंकि जब हम ऐसे काम कर रहे होते हैं ना वो बहुत ही मतलब कई दिनों में एक इस तरह से इस तरह हम लोग करते हैं ना कि हमने कहीं जाना है मतलब ज़रूर जाना है तो वहाँ से वो पकड़ ही लेती हैं। हम खैर कहीं ना कहीं से तो मुझे ऐसा लग रहा है कि वो उनको शक तो हो गया था मतलब पकड़ ही गए थे। इस तरह का प्लान नहीं था कि हम लोग इसे बकेट वगैरह बनाएंगे, क्योंकि ये हमने फ़र्स्ट टाइम ही किया था इस तरह से, वरना ऐसे हम कोई भी प्रेजेंट लें या कोई भी गिफ्ट लेना तो इसी तरह से मामा को दे देते हैं। खैर यहाँ पर अब हो चुका है सहरी का टाइम और सहरी में जो है ना मेरी सिस्टर ने बनाए थे मतलब अंडे, पराठे और साथ में चाय। अंडे इसलिए बनाए थे कि हमारा दिल चाह रहा था, आजकल हम लोग कोई फ़ैन हुए हुए अंडों के। साथ में ये जो है ना वो ब्लैक पेपर और सॉल्ट वाले आलू बनाए थे। इसकी क्वांटिटी आपको इसलिए कम लग रही है कि आलू जो है वो बिल्कुल ही ख़त्म हो गए थे और मुझे बिल्कुल याद नहीं रहा क्योंकि रोज़ पकौड़े वगैरह बन रहे होते हैं तो मुझे याद ही नहीं रहा कि आलू भी लाने हैं। तो ये सिर्फ दो ही आलू पड़े हुए थे, वो भी छोटे छोटे साइज़ के। तो मेरी बहन ने कहा मेरा दिल चाह रहा है, कोई बात नहीं, मैं इतने से ही बना लेती हूँ। तो ये ना देखने में बहुत मतलब ऐसा लग रहा है कि पता नहीं क्यों इतने कम बनाए, पर ना आलू थे ही नहीं तो इसलिए फिर कम ही बने। पर ये बहुत मज़े के होते हैं। अगर आपको कभी कुछ ना पसंद आए, अंडा खाने का भी दिल ना चल चाह रहा हो ना, तो हल्का सा ऑयल डालो और आलू जिस तरह से कीमे के लिए काटते हैं ना उस तरह काट के उसमें सिंपल सॉल्ट और ब्लैक पेपर डाल के इसको बनाओ ना, ये सच्ची बहुत मज़े के लगते हैं। पराठे के साथ, रोटी के साथ, किसी के साथ भी खाओ ना तो ये बहुत मज़े के लगते हैं। तो बस यहाँ पर जो है ना हमारी तकरीबन सहरी रेडी हो चुकी थी और साथ में मेरी चाय भी रेडी हो गई थी। आज मैंने चाय जो है वो साथ में ले गई थी क्योंकि पराठे थे, ऐसे भी पराठों के साथ चाय बहुत अच्छी लगती है। तो बस मैंने यहाँ पर जो है ना चाय डालनी थी और अंडा हमारा बहुत ही मज़ेदार सा रेडी हो गया था। ये ना पलटा नहीं जाता क्योंकि इसके अंदर प्याज होती है ना, तो मतलब तोड़ना ही पड़ता है फिर एंड में इसे। तो मेरी बहन बड़ी कोशिश करती थी कि मैं इसको ना बिल्कुल साबुत साबुत पलट लूँ, पर फिर पलटा नहीं गया, फिर उसने बीच में से जो है ना वो उसको कट कर लिया था।
मैंने बनाया है पकौड़ों का मसाला, साथ में ये ऑयल मैंने गर्म होने के लिए रखा और ये टूट चुका है। साथ में दूध भी मैंने गर्म कर लिया है। अच्छा, कल मैं इसको जब वॉश कर रही थी ना, ये सारा रोज़ एक दिन छोड़ के एक दिन मैं वॉश करती हूँ और ऑयल चेंज करती हूँ। तो ये जब मैं रात को वॉश कर रही थी ना तो ये फिर टूट गया और ये इतना कोई गंदा लग रहा है ना, अब दिल चाह रहा है बस चेंज कर दूँ, पर अभी कोई ऑप्शन नहीं है, थोड़े से रोज़े रह गए हैं तो बस मैंने कहा चलो यही चला लेते हैं। खैर यहाँ पर ऑयल गर्म हो रहा है, पकौड़े फ्राई होंगे, कुछ मैंने बाज़ार से सामान मंगवाया है और कल है हमारे घर में दावत, तो जिसके लिए मैंने चने भिगो कर रखे हैं, इफ्तार पार्टी है जिसके लिए वाइट चने और ब्लैक चने हैं। ब्लैक चने मैंने इस बार बॉईल करके नहीं रखे और इसकी जो ब्लैक चाट नहीं होती चनों वाली वो बनेगी, जो बहुत ही मसालों वाली होती है वो बनेगी, और इसके दही बड़े बनेंगे नमकीन। जी।
और आज मैंने मंगवाया था कुछ बाहर से सामान। मेरा बहुत ज़्यादा दिल चाह रहा था कि मैं बाहर के जो आलू वाले समोसे होते हैं ना वो खाऊं। काफ़ी टाइम से मैंने नहीं खाए थे, तो मैंने कहा चलो आज ये मंगवा लेते हैं। और साथ में दिल चाह रहा था जलेबियाँ खाने का, जब से रमज़ान स्टार्ट हुए एक बार भी नहीं खाए, तो मैंने कहा चलो आज जो है ना जलेबियाँ और समोसे मंगवा लेते हैं। तो वो मैंने मंगवाए, साथ में पकौड़े हो जाएंगे और सिंपल हमारी बन जाएगी फ्रूट चाट और साथ में बनाएंगे जूस, और इस तरह से हमारा जो इफ्तार है ना वो बस रेडी हो जाएगी। यहाँ पर मैं बना रही थी फ्रूट चाट, मेरी बहन जो है वो कुरान पाक पढ़ी थी, तो उसने फिर मुझे कहा था कि तुम फ्रूट चाट आज बना लो। तो उसको ना कुरान पाक उसका ख़त्म ही होने वाला था, मतलब लास्ट ही चल रहा था उसका। तो उसने कहा मैं बस पढ़ लूँ, थोड़ा सा ही रह गया। तो मैंने कहा चलो तुम पढ़ लो, मैं तब तक ना फटाफट से फ्रूट चाट रेडी कर लेती हूँ। और वीडियो को यहाँ तक देखते देखते अगर आप पहुँच गए तो इसका मतलब है कि आपको वीडियो बहुत अच्छी लगी। अगर अच्छी लगी तो लाइक कर देना, अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दो और एक प्यारा सा कमेंट भी कर देना। और यहाँ पर जो है ना मेरी फ्रूट चाट रेडी हो चुकी थी। अब लास्ट में मैं इसमें डालूँगी थोड़ा सा जूस, चाट मसाला और थोड़ी सी चीनी डाल के जो है इसको मिक्स करके फ्रिज में रख दूँगी, क्योंकि फ्रूट चाट जो है वो ठंडी ठंडी अच्छी लगती है। और हमारी जो टेबल की मेन डिश होती है ना, मतलब जिसको सबसे पहले सारे खाते हैं ना, मतलब रोज़ा खोलने के बाद, तो वो यही है, क्योंकि हम सबको ये फ्रूट चाट बहुत अच्छी लगती है। फ्रूट्स मतलब एक अच्छे से ना आपका प्रॉपर जो है मील होता है ना स्ट्रॉन्ग वाला, वो खाया जाता है। तो बस यहाँ पर फ्रूट चाट को मैंने फ्रिज में रख दिया था ठंडे होने के लिए। अब यहाँ पर मैं आ गई थी पकौड़ों को फ्राई करने के लिए। बस लास्ट काम ही रहते थे हमारे, और पकौड़े फ्राई करके यहाँ पर हमारी लग चुकी थी टेबल। टेबल सिंपल सी पकौड़े थे, फ्रूट चाट थी और कुछ जो मैंने बाहर से सामान मंगवाया था ना वो था।
नवैतु सौम गदिन अन अदाई फर्ज़।
तो जी ये था मेरा आज का व्लॉग, और आज का व्लॉग काफ़ी ज़्यादा लंबा हो गया। खैर आज के व्लॉग को यहीं पे एंड कर देते हैं। I hope आप लोगों को आज का मेरा व्लॉग अच्छा लगा हो। अगर अच्छा लगा हो तो please like, share, comment and subscribe to my YouTube channel. Thank you so much for watching. अल्लाह हाफिज़।